गुड मॉर्निंग बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक है कॉन्टीन्यूटी का। कॉन्टीन्यूटी से फिर से हम जेईई मेन के लिए क्वेश्चंस लेके आए हैं और ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है बच्चों, ध्यान से देखेंगे। फंक्शन दिया हुआ है x cube plus x square minus sixteen x plus twenty by this और x not equals to two x equals to two के लिए फंक्शन कॉन्टीन्यूअस है, ठीक है। हर जगह कॉन्टीन्यूअस है तो क्या होगा, since function is continuous for all x, f x will be continuous, f x will be continuous at x equals to 2। जब सभी x के लिए कंटिन्यूअस है तो x बराबर 2 के लिए भी कंटिन्यूअस होगा, मतलब एफ टू की वैल्यू जो होगी वो limit x approaching to f x के बराबर होगी, यानी L H L R H L और एफ टू की वैल्यू सेम होगी। तो हम लोग अब निकालने चलते हैं एफ टू की वैल्यू क्या दी हुई है हमें, एफ टू एक्स टू के लिए एफ टू की वैल्यू के दी हुई है, तो एफ टू की वैल्यू के हो गई, k is equals to limit x approaching to f x, f x की वैल्यू कितनी हमारे पास है, x cube plus x square minus sixteen x plus twenty by x minus two का होल स्क्वायर। अब ये क्वेश्चन सिंपल एक लिमिट का क्वेश्चन हो गया, इसको सॉल्व करते ही हमारा के का वैल्यू आ जाएगा बच्चों। इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, limit x approaching to L hospital rule लगाए यूजिंग, चूँकि फॉर्मेट जीरो बाई जीरो का है और जीरो बाई जीरो के फॉर्मेट में बहुत आसानी से एल हॉस्पिटल रूल लगा देते हैं, तो एल हॉस्पिटल रूल से क्या हो जाएगा, three x square plus two x minus sixteen upon two into x minus two. अभी भी जब हम इसको चेक करेंगे बच्चों तो ये फिर से आपका जीरो बाई जीरो आ जाएगा। जीरो बाई जीरो आने का मतलब फिर से एक बार फिर से एल हॉस्पिटल लगा दे, एल हॉस्पिटल फिर से लगाने के लिए क्या करेंगे, थ्री टू जा six x plus two by two. अब हमारा ये फॉर्मेट ब्रेक हो चुका है, तो ट्वेल्व और two fourteen, fourteen by two k की वैल्यू आ जाएगी बच्चों हमारे पास सेवन। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा, के का वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चों, सेवन हो जाएगा। क्लियर हो गया यहाँ पे आप सबको। तो हमें कंटिन्यूटी में ये ध्यान देना है कि यदि कंटिन्यूस बोले सभी के लिए तो हम आसानी से इसको सिर्फ इतना कर देना है कि भाई के की वैल्यू कितनी हो जाएगी कि L H L R H L की वैल्यू सेम कर देनी है, ठीक है। ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन हो गया आज का, ठीक है। और सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा सेकंड क्वेश्चन है ये देखो, ये भी कंटिन्यूस दिया हुआ है। यदि कंटिन्यूस दिया हुआ है तो कंटिन्यूस देने का मतलब क्या है, कंटिन्यूस देने का मतलब है बच्चों <clears throat> कि फिर से यहाँ पर जो होगा एफ पाई बाई फोर की वैल्यू, जब हर एक जगह कंटिन्यूस है, इस इंटरवल में हर जगह कंटिन्यूस है तो पाई बाई फोर पे भी कंटिन्यूस होगा, तो एफ पाई बाई फोर की जो वैल्यू होगी वो limit x approaching pi by four f x के बराबर होगी। यदि कंटिन्यूस दिया हुआ है तो L H L R H L अलग थोड़ी ना निकालना है हमें, बस एफ पाई बाई फोर, तो एफ पाई बाई फोर हमें के दिया हुआ है, k is equals to limit x is approaching pi by four root two cos x minus one by cot x minus one.
यदि हम यहाँ फॉर्मेट देखें तो ये भी फॉर्मेट जीरो बाई जीरो का है। जीरो बाई जीरो के फॉर्मेट को सॉल्व करने के लिए सबसे बेहतरीन तरीका एल हॉस्पिटल होता है। एल हॉस्पिटल यदि ना लग रहा हो तो हम कुछ और एक्सपेंशन वगैरह या एडजस्टमेंट यूज़ कर लेते हैं। यहाँ पर एल हॉस्पिटल लगाना आसान है, कॉस एक्स का डिफ्रेंसिएशन माइनस साइन एक्स हो जाएगा, वन का डिफ्रेंसिएशन जीरो और कॉट एक्स का डिफ्रेंसिएशन हो जाएगा माइनस कोसेकेंट स्क्वायर एक्स। ये माइनस माइनस कैंसिल हो गया बच्चों, limit x approaching pi by four और ये हो गया रूट टू साइन एक्स तो है ही, ये हो जाएगा one by sine square x, one by sine square x ऊपर जाके हो जाएगा साइन क्यूब एक्स, हो जाएगा root two sine cube x, तो साइन क्यूब एक्स क्या है पाई बाई फोर, तो sine cube pi by four root two one by root two का क्यूब हो जाएगा बच्चों, वन बाई रूट टू का क्यूब का वैल्यू कितना आ गया, तो वन बाई रूट टू का क्यूब का वैल्यू आ जाएगा हमारे पास root two into one by two root two, root two root two cut गया बच्चों, यहाँ आ गया के की वैल्यू वन बाई टू। इस तरह से हमारा ये सेकंड क्वेश्चन भी सिंप्लीफाई हो गया। थर्ड क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। जो थर्ड क्वेश्चन हमारा कह रहा है, थर्ड क्वेश्चन ये कह रहा है कि भाई पता करना है कि कहाँ पे ऐसे फंक्शंस को ना हमेशा जीरो पे सबसे पहले चेक करना चाहिए और ऑप्शन से मदद लेनी चाहिए कि भाई ऑप्शन क्या कहना चाह रहा है कि भाई कहाँ पे निकालना है कहाँ पे नहीं निकालना है। <clears throat> तो एक तो इंटीजर्स पे डिस्कस करना होगा, और खासकर जीरो वगैरह पे तो डिस्कस करना ही चाहिए हमें। तो at x is equals to zero, यदि एक्स इक्वल्स टू जीरो पे हम इधर डिस्कस करना चाहें तो limit x approaching zero minus, zero से कम के लिए, जीरो से कम के लिए बच्चों जीरो से कम का स्क्वायर और जीरो से कम का होल स्क्वायर का इंटीजर। अच्छा जीरो से कम जब आपको बोले ना तो जीरो से थोड़ा सा छोटा यानी minus zero point zero one कुछ वैल्यू ले लेंगे मन में, मन में है ना, इसको सिंप्लीफाई करने के लिए। तो अब इसका इंटीजर देखें तो minus zero point zero one, zero minus का यदि इंटीजर देखें तो माइनस वन हो जाएगा। तो ये बच्चों के माइनस वन, माइनस वन का स्क्वायर माइनस जीरो माइनस का स्क्वायर जीरो प्लस हो जाएगा, और जीरो प्लस का इंटीजर जीरो हो जाएगा, तो one minus zero it will be one. तो एल एच एल तो वन हो गया बच्चों। यदि आर एच एल की बात करें तो एक्स अप्रोचिंग जीरो प्लस, तो जीरो प्लस पे बात करें तो इंटीजर जीरो प्लस है, जीरो प्लस का स्क्वायर माइनस जीरो प्लस का स्क्वायर का इंटीजर फिर से, ठीक है। तो जीरो प्लस का इंटीजर जीरो ही हो जाएगा और जीरो प्लस का स्क्वायर का भी इंटीजर जीरो हो जाएगा, फाइनली जीरो। तो L H L R H L अलग अलग आ गया, hence discontinuous, discontinuous at x equals to zero, zero पे डिसकंटिन्यूअस हो गया। अब at x equals to one check कर दो, at x equals to one check करो, तो वन पे चेक करेंगे तो एल एच एल कितना आ गया हमारे पास, limit x approaching one minus, one से कम के लिए फंक्शन क्या, फंक्शन तो वही है इंटीजर एक्स का स्क्वायर, तो इंटीजर वन माइनस का square minus integer of one minus के स्क्वायर का इंटीजर, तो एक से कम का इंटीजर क्या हो जाएगा जीरो, और एक से कम का स्क्वायर करेंगे बच्चों तो एक से और कम हो जाएगा, इस केस में भी इंटीजर ज़ीरो ही हो जाएगा। आर एच एल की बात करें हम यहाँ पर, यदि वन प्लस की बात करें, देखो कॉन्टीन्यूटी वगैरह में क्या हो रहा है कि आजकल ग्रेटेस्ट इंटीजर के क्वेश्चन लिमिट कॉन्टीन्यूटी में ढेर सारे आ रहे हैं जेईई मेन में, तो ट्रेंड है। यदि आप ग्रेटेस्ट इंटीजर को अच्छे से नहीं कर पा रहे तो फिर वो दिक्कत हो जाएगी। यदि आप ग्रेटेस्ट इंटीजर और ज़्यादा डिटेल हो तो इसका वीडियो भी हम बना देंगे थ्योरी का एक, ठीक है, जिसमें आपको मदद मिल जाएगी। ज़रूरत हो तो बताइएगा, उसके हिसाब से हम वीडियो ट्रेस कर देंगे। वन प्लस पे बात करेंगे तो वन प्लस का इंटीजर वन होता है, तो वन का स्क्वायर वन, और वन प्लस का यदि स्क्वायर करेंगे तो वन से थोड़ा और बड़ा हो जाएगा, इसका भी इंटीजर वन हो जाएगा, इसकी वैल्यू भी जीरो आ गई। यदि एफ वन निकालने की हम कोशिश करेंगे बच्चों, तो एफ वन निकालेंगे तो एफ वन की वैल्यू भी वन, इंटीजर वन का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, ये भी जीरो हो गया। Hence continuous, hence continuous at x equals to zero, sorry at x equals to one. एक बार हम लोग चेक कर लें पीछे किस पे हम लोगों ने जीरो पे क्या निकाला था, ये तो वन पे तो कंटिन्यूस हो गया, <coughs> जीरो पे वैल्यू क्या आ गई थी बच्चों हमारे पास, जीरो पे डिसकंटिन्यूस हो गया था, ठीक है, क्योंकि जीरो पे जो वैल्यू मिली हमारे पास वो एल एच एल आर एच अलग अलग था तो डिसकंटिन्यूस हो गया, वन पे कंटिन्यूस हो गया, ठीक है। सिमिलरली आप प्रोसेस कर सकते हो यदि किसी पे भी डिस्कस करना हो तो। अब यहाँ पर यदि हम इस, इस क्वेश्चन को देखें तो ये जीरो पे ही कह रहा है, तो जीरो पे निकालना है तो at x equals to zero की बात करें तो हम सबसे पहले एल एच एल पे चलेंगे। तो एल एच एल हमारा क्या होगा, limit x approaching zero minus, zero minus के लिए ग्रेटेस्ट इंटीजर हमारा greatest integer tan square zero से कम, तो टेन थीटा की वैल्यू जीरो से कम के लिए बच्चों, यदि टेन थीटा की वैल्यू जीरो से कम के लिए देखें तो ग्राफ से आप देख सकते हैं। यदि कुछ वैल्यूज़ में आपको डाउट हो ना तो आप ग्राफ बना लीजिए, जैसे टेन एक्स का ये ग्राफ होता है। यदि जीरो से कम के लिए वैल्यू को मार्क करना चाहें तो जीरो से कम के लिए वैल्यू निगेटिव साइड आ रही है, तो जीरो से कम के लिए वैल्यू यदि देखेंगे तो निगेटिव जीरो से थोड़ा सा कम हो जाएगा, इसका स्क्वायर, तो जीरो से कम का स्क्वायर करेंगे तो जीरो से ज़्यादा हो जाएगा, जीरो से ज़्यादा का इंटीजर देखेंगे तो जीरो हो जाएगी। ये एल एच एल हो गया बच्चों। यदि आर एच एल की तरफ बढ़े, देखिएगा आर एच एल क्या होगा, limit x approaching zero plus, zero plus पे greatest integer tan square zero plus. अच्छा, टेन की वैल्यू जीरो से बड़ी के लिए तो जीरो से बड़ी ही होगी, ठीक है।
ज़ीरो से बड़ी होगी और इसका इंटीजर ज़ीरो होगा। यदि एफ़ ज़ीरो की वैल्यू निकालेंगे एफ़ ज़ीरो भी हो जाएगा टेन स्क्वायर ज़ीरो का इंटीजर, टेन स्क्वायर ज़ीरो का इंटीजर ज़ीरो होगा, यानी hence function is continuous at x is to zero, x is to zero पे फंक्शन कंटिन्यूअस है बच्चों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला हमारा कह रहा है कि कहाँ पे ये डिसकंटिन्यूअस है ये चेक करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ब्रेक कर लेते हैं फंक्शन को। फंक्शन को ब्रेक करेंगे तो क्या होगा, देखो फंक्शन बदल किसके लिए रहा है, ये ग्रेटेस्ट इंटीजर के लिए बदल रहा है बेसिकली, इसी के हिसाब से फंक्शन को ब्रेक करना होगा। आइए ब्रेक कैसे होगा, पहले ले लिया एक्स को माइनस वन से जीरो, एक्स को यदि माइनस वन से जीरो लेते हैं तो ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू हो जाती है माइनस वन, ये हो जाएगा minus cos x minus one by two into pi. अब यदि एक्स की वैल्यू हम जीरो से वन लेते हैं बच्चों, तो जीरो से वन लेंगे तो ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू जीरो, तो सारा ही कुछ जीरो हो जाएगा। एक्स वन से टू लेते हैं यदि मान लो एक्स वन से टू लेते हैं तो ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू वन हो जाएगी, तो वन हो जाएगी तो cos x minus one by two into pi ये हो जाएगा हमारे पास। यदि हम एक्स को टू से थ्री लेते हैं, मान लिया जाए टू से थ्री लेते हैं बच्चों, तो टू से थ्री लेंगे तो two cos x minus one by two, चूँकि इंटीजर की वैल्यू टू हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है, ध्यान से देखो, तो इंटीजर पे L H L R H L की वैल्यू क्या है, यदि जीरो से कम के लिए देखें, जीरो से कम के लिए, तो जीरो से कम के लिए फंक्शन कौन सा है, जीरो से कम के लिए फंक्शन ये है, पहला है। तो जीरो से कम के लिए यदि देखें हम तो ये हो जाएगा minus cos zero minus one by two into pi, यानी minus cos minus pi by two, cos ninety zero होता है तो ये जीरो हो गया, जीरो से कम। अच्छा जीरो से ज़्यादा के लिए क्या होगा बच्चों, जीरो से ज़्यादा के लिए जीरो है। अच्छा एफ जीरो के लिए भी यदि देखें तो जीरो ही है, तो कंटिन्यूस एट जीरो हो गया, कंटिन्यूस एट जीरो हो गया। अब वन से कम पे देखना है, मान लो वन से कम पे देखना है, तो वन से कम के लिए फंक्शन कौन है, वन से कम के लिए तो जीरो है, ये रहा वन से कम वाला फंक्शन, वन से कम वाला फंक्शन ये है। अच्छा वन से ज़्यादा वाला फंक्शन ये वन से कम के लिए ये होगा, वन से ज़्यादा के लिए ये होगा। तो वन से ज़्यादा के लिए यदि हम वैल्यू निकालने जाएँ, मान लो एफ वन प्लस निकाले तो एफ वन प्लस निकालेंगे तो इस वाले से निकालेंगे, इस वाले इक्वेशन से निकालेंगे एफ वन प्लस की वैल्यू। तो इस वाले इससे कैसे निकालेंगे भाई वन प्लस की वैल्यू, तो वन से थोड़ा सा ज़्यादा वैल्यू रखेंगे तो ये हो जाएगा cos one minus one by two into pi which is again cos pi by two और कॉस पाई बाई टू फिर से जीरो। अच्छा एफ वन भी हमारे पास जीरो आ जाएगा। इससे पता चलता है कि फंक्शन जो है वो कंटिन्यूअस हो रहा है, hence F is continuous, function continuous हो रहा है, सब जगह L H L R H L की वैल्यू बराबर आ रही है, फंक्शन कंटिन्यूअस हो गया। अब यदि हम बात करेंगे अगले क्वेश्चन पे, अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, सिक्स्थ क्वेश्चन है, फंक्शन की value x cos pi integer x और जीरो वन पे करना है, तो जीरो पे बात करें तो एल एच एल जीरो से कम के लिए, तो x cos pi bracket x plus integer zero से कम के लिए, जीरो से कम के लिए इंटीजर की वैल्यू माइनस वन हो जाती है, तो ये हो गया zero into cos pi x minus one. अच्छा, इसकी वैल्यू तो कुछ भी होगी, माइनस वन से वन के बीच में होगी, और जीरो से गुना होकर वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो। एल एच एल तो जीरो हो गया बच्चों। आर एच एल की बात करें जीरो प्लस, तो जीरो प्लस पे x cos pi x plus zero plus, ठीक है। देखिए कमाल क्या हो रहा है, ये जीरो है और इधर कॉस पाई एक्स हो गया, कॉस पाई एक्स की वैल्यू माइनस वन से वन के पीछे होगी और जीरो से गुना होगा तो ये भी जीरो हो जाएगा भाई। एफ जीरो की वैल्यू भी zero, hence continuous at zero हो गया, तो जीरो पे ये कंटिन्यूअस हो गया, hence continuous at x equals to zero, zero पे कंटिन्यूअस हो गया। अब यदि वन पे हम बात करें तो वन पे निकालने की कोशिश करेंगे तो वन पे कितना हो जाएगा हमारे पास, ये देखो एफ वन माइनस एक से कम के लिए limit x approaching one minus function क्या हमारे पास x cos, x cos pi bracket x plus integer one minus, तो x cos pi one minus का इंटीजर जीरो हो जाता है बच्चों, एक से कम का इंटीजर जीरो हो जाता है, और ये हो गया one cos pi, cos pi की value minus one, it will minus one. F one plus, यदि वन प्लस निकालेंगे तो limit x approaching one plus x cos pi bracket x plus integer one plus, तो इंटीजर वन प्लस की वैल्यू वन हो जाएगी यहाँ से, तो one into cos pi x plus one यानी one into cos two pi हो जाएगा। कॉस टू पाई की वैल्यू कितनी होती है, कॉस टू पाई की वैल्यू भी वन ही होती है। तो एल एच एल आर चलेगा तो ये डिसकंटिन्यूस हो गया बच्चों, यहाँ कहाँ पे discontinuous at x is equals to one.
वन पे डिसकंटिन्यूस हो गया। अब ये जो क्वेश्चन है हमारा ऑप्शन बेस्ड है, ठीक है, सेवेंथ क्वेश्चन। तो हमने ऑप्शन तो मेंशन किया नहीं, इन दो रिजल्ट्स को चेक करना है। फंक्शन कंटिन्यूस दिया हुआ है एफ और जी जीरो से वन के लिए, such that maximum of f x maximum of g x के बराबर है। देखो दो फंक्शन का मैक्सिमम बराबर है, एफ एक्स का मैक्सिमम और जी एक्स का मैक्सिमम बराबर है, तो हो सकता है कि एफ एक्स और जी एक्स का मैक्सिमम सेम पॉइंट पे मिल रहा हो, सकता है अलग अलग पॉइंट पे मिल रहा हो। तो दो केस हो सकता है। केस वन क्या हो सकता है, if f x and g x have maximum at x is equals to कुछ भी p common point, same common point, ठीक है, सेम कॉमन पॉइंट पे मैक्सिमम हो रहा है। तो यहाँ पर जो एफ पी की वैल्यू होगी वो जी पी के बराबर दी हो जाएगी अकॉर्डिंग टू द कंडीशन कि भी दोनों का मैक्सिमम बराबर है तो एफ पी बराबर जी पी हो जाएगा, लेकिन पी की वैल्यू जीरो से वन के बीच में ही होगी, चूँकि सारा कहानी जीरो से वन के बीच में ही रच रहा है, ठीक है। <clears throat> लेकिन मान लिया जाए यदि अलग अलग पॉइंट पे मैक्सिमम हुआ, एफ का मैक्सिमम हुआ मान लो हमारा ए पे और जी का मैक्सिमम हुआ बी पे, जी का मैक्सिमम हुआ बी पे, तो एफ ए बराबर जी बी होगा, ठीक है, एफ ए बराबर जी बी। अब यहाँ से जैसा कि हम जानते हैं कि f A minus g a zero होगा and f B minus g B G, f B plus f A minus g A. देखो ध्यान से, अब गौर से देखना, <clears throat> यदि फंक्शन ए पे मैक्सिमम है एफ, तो जी ए की वैल्यू छोटी हो जाएगी, F A plus g A की value positive, f A minus g A की वैल्यू पॉजिटिव हो जाएगी और f B minus g B की वैल्यू निगेटिव हो जाएगी। चूँकि जी की मैक्सिमम है बी, यदि कोई चीज़ मैक्सिमम है, मान लो ये चीज़ मैक्सिमम है, यदि बी मैक्सिमम है, ये मैक्सिमम है, तो किसी से भी ज़्यादा होगा, ये ज़्यादा है और ये कम है, तो कम में से ज़्यादा घटाएंगे तो निगेटिव होगा। इधर यही ज़्यादा है और ये कम है तो पॉजिटिव हो जाएगा। दैट्स इट, सिंपल सी बात है ये। <coughs> तो f C minus g C is equals to zero for some value, for some c belonging zero to one, c belonging zero to one, for some value of c which is zero to one, and f and g are continuous, तो f c minus g c zero हो जाएगा, ठीक है, f c minus g c की वैल्यू जीरो होगी, इसको इक्वेशन वन दे देते हैं, सी की कुछ वैल्यू के लिए f c minus g c zero की वैल्यू होगी। अब इसमें एक और चीज़ चेक करना था कि f square c minus g square c Plus three F C minus G C की वैल्यू चेक करनी है, इसकी वैल्यू क्या होगी। तो जैसा कि हम ये समझ रहे हैं ये तो जीरो ही हो जाएगा और इसके दो फैक्टर बनेंगे, F C minus G C into F C plus G C. अच्छा ये फिर से zero, zero plus zero is equal to zero, यानी ये बात भी सही हो गया फाइनली। तो ये बात भी सही होगा तो एफ स्क्वायर सी बराबर जी स्क्वायर सी हो जाएगा एक तो आसानी से ये रिलेशन। तो इसमें कुछ ऑप्शंस चेक करने थे जिसमें ये बातें थी, तो ये भी चेक कर दिया हमने, ये भी चेक कर दिया, यहाँ पे यही ऑप्शंस चेक करने थे और इन ऑप्शंस को हम लोगों ने चेक कर लिया, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। For every integer n, A n B n are real numbers. A n और बी एन रियल नंबर है, क्वेश्चन एडवांस का है ये क्वेश्चन आई का, लेकिन मेंस में ऐसे छोटे क्वेश्चन दे देगा आपको चेंज करके ये। तो एफ एक्स ये दिया हुआ है हमें for all integers, if f is continuous then find a n minus one and B n की वैल्यू बतानी है कि क्या होगी। ऐसा करते हैं, यदि यहाँ पर एफ टू एन देखते हैं तो एफ टू एन कितना होगा, तो एफ टू एन निकालेंगे हम लोग। तो एफ टू एन इस वाले इक्वेशन से निकलेगा, फर्स्ट वाले से। एफ टू एन की वैल्यू यदि निकालने की हम प्रयास करेंगे तो एफ टू एन की वैल्यू इसी से निकलेगी, फर्स्ट वाले से। फर्स्ट वाले से निकलेगी बच्चों, तो इससे निकलेगी एफ टू एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए एन अब plus sine two n pi, sine two n pi zero हो जाता है तो फाइनली ये ए एन हो गया। एफ टू एन से थोड़ा सा बड़ा ले लेते हैं, टू एन प्लस ले लेते हैं। यदि टू एन से थोड़ा सा बड़ा ले लेंगे तब भी ए एन ही हो जाएगा जी बच्चों। और टू एन से थोड़ा सा छोटा यदि लेते हैं, two n minus L H L लेते हैं, तो ये हो जाएगा बी एन प्लस वन। कैसे आप देख सकते हो, B n cos pi into two n pi, cos two n pi की वैल्यू वन होती है, तो ये हो जाएगा बी एन प्लस वन, ठीक है, इस तरीके से। अब यहाँ पर A n minus B n की वैल्यू हो जाएगी A n minus B n, A n minus B n की वैल्यू निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा जी। A n minus B n निकालेंगे तो वन हो जाएगा। फिर से कुछ और चीज़ें निकालते हैं, F two n plus one की वैल्यू कितनी होगी, देखो तो F two n plus one की वैल्यू ए एन हो जाएगी, क्योंकि two n plus one into sine pi तो जीरो ही हो जाएगा वो। और F two n minus one से थोड़ा टू एन प्लस वन से थोड़ा सा छोटा लेते हो तब इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, तब भी ए एन होगी, लेकिन F two n plus one से थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे यदि वैल्यू आप, थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे यदि वैल्यू, तो इस बार हो जाएगा B n plus one minus one. यहाँ से ए एन बराबर कंटिन्यूस दिया हुआ है तो ए एन बराबर B n plus one minus one क्या हो जाएगा, तो A n minus B N plus one बराबर माइनस वन हो जाएगा। अब आप यहाँ से ए एन की जगह एन माइनस वन भर देंगे तो A N minus one N को रिप्लेस कर दें एन माइनस वन से A N minus one minus B N बराबर माइनस वन हो जाएगा। यही रिजल्ट हमें फाइंड करना था बच्चों। यहाँ पे हमें ये ध्यान देना है कि यदि F two N plus one minus की बात की जा रही है तो इसको कैसे निकालेंगे, तो यहाँ से निकालेंगे, टू एन माइनस वन से कम इस वाले से ही निकलेंगे, two N two N minus one से कम, टू एन प्लस वन से कम, तो टू एन प्लस वन से कम पहले वाले से निकलेगा। तो पहले वाले में क्या है, A N plus sine two N plus one into pi, और ये सब जीरो ही हो जाएगा, तो ए एन प्लस जीरो। तो यहीं से ये सब निकाल के हमने लिखा है ऊपर, तो इसकी वैल्यू निकाले थे बच्चों। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, जीरो पे कंटिन्यूटी दी हुई है, तो कॉन्टिन्यूस एट जीरो है तो L H L, R H L और एफ जीरो तीनों की वैल्यू बराबर होगी। कॉन्टिन्यूस दिए हुए तो एल एच एल होगा limit x approaching zero minus, और जीरो से कम के लिए फंक्शन क्या है, one plus mod sine x, one plus mod sine x की power a by mod sine x, a by mod sine x. R H L क्या है बच्चों, limit x approaching zero plus e की power tan two x by tan three x, और एफ जीरो क्या है, बी। अब यहाँ यदि जीरो से कम पे बात करेंगे तो जीरो से कम पे तो मॉड हट जाएगा, वन माइनस साइन एक्स हो जाएगा, power a by minus sine x, और जीरो से ज़्यादा पे हो जाएगा x approaching zero plus tan e की पावर टेन टू एक्स को डिवाइड कर दो टू एक्स से, मल्टीप्लाई कर दो टू एक्स से, और divide by tan three x तो है ही है, बराबर बी। तो टेन टू एक्स बाई ये हो जाएगा वन और ये हो जाएगा वन बाई थ्री। यहाँ ये हो जाएगा ई की पावर लिमिट एक्स, वन की पावर इन्फिनिटी है बच्चों, इसलिए ई की पावर लगा रहे हैं, a by minus sine x, one minus sine x minus one, और ये हो जाएगा ई की power two by three is equals to B. यहाँ से वन वन कट गया, minus sine x minus sine x cut गया, ई की पावर ए बराबर ई की पावर टू बाई थ्री बराबर बी। तो ए बराबर हो गया टू बाई थ्री बच्चों, और बी बराबर हो गया ई की power two by three. That's it, बहुत ही आसान सा काम था, इसका आसानी से हम लोगों ने कर लिया। अब ये भी हमें कह रहा है कि जीरो पे कंटिन्यूस है, तो यहाँ पर भी L H L, R H L और एफ जीरो तीनों बराबर होगा। तो एल एच एल हो जाएगा limit x approaching zero minus, zero minus पे क्या हो जाएगा one minus cos four x बटा एक्स स्क्वायर, जीरो से कम के लिए, जीरो से ज़्यादा के लिए limit x approaching zero plus root x by Root under sixteen plus root x minus four और एफ़ ज़ीरो की वैल्यू होगी ए। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे सॉल्व करने के लिए, बहुत सारे तरीके हैं, एल हॉस्पिटल भी लगा सकते हैं और फार्मूला भी लगा सकते हैं। यदि एल हॉस्पिटल लगाएँगे तो माइनस फोर कॉस थीटा का माइनस साइन थीटा होता है, तो sine four x by two x, two से डिवाइड और टू से मल्टीप्लाई बच्चों, तो ये वन हो जाएगा सारा मिला के, फोर टू जा एट हो गया। Limit x approaching zero plus, इसको रैशनलाइज कर दो तो रूट एक्स ऊपर आ जाएगा root under sixteen plus root x plus four by नीचे हो जाएगा रूट हट जाएगा sixteen plus root x minus four का square is equals to a, sixteen sixteen cancel हो गया यहाँ से, फिर रूट एक्स रूट एक्स भी कट गया बच्चों, तो ये हो गया। अब एक्स को जीरो भर दो तो sixteen root sixteen root sixteen plus four is equals to a, तो यहाँ से ये तो एट है ही, ये भी एट हो गया और ये ए, ए बराबर कितना हो गया एट। ए की वैल्यू पूछा था, बी तो है ही नहीं इसमें बच्चों, बी की वैल्यू कहाँ पूछा जा रहा है, तो बी की वैल्यू ऑल रियल हो जाएगी, बी है ही नहीं तो ऑब्वियसली बी यदि कुछ होता तो हमने बी की वैल्यू निकालते इक्वेशन में, इक्वेशन में बी मौजूद था नहीं तो मौजूद नहीं होने की वजह से बी की कोई वैल्यू नहीं हुई। अब यदि हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो अगला क्वेश्चन हमारा देखिए क्या है, जैसे कि मान लो हमें डिस्कस करनी है, यदि हम ट्वेल्थ क्वेश्चन की तरफ देखें तो हम मान लो discuss the continuity of f x is equals to mod x by sine x at x equals to zero. अब हमें जीरो पे डिस्कस करना है, इसकी कंटिन्यूटी मान लीजिए। तो सबसे पहले हमें क्या करना है बच्चों, एल एच एल निकालेंगे, तो एल एच एल हो जाएगा x approaching zero minus mod x by sine x, तो mod x by sine x की वैल्यू कितना हो जाएगी एक्स अप्रोचिंग जीरो माइनस पे। जैसे थोड़ा सा मज़ा आ जाएगा जब ग्रेटेस्ट इंटीजर लगा देंगे ऐसे थोड़ा सा ना, ऐसे तो बहुत ही आसान लग रहा है ये क्वेश्चन, इसमें थोड़ा सा ग्रेटेस्ट इंटीजर लगा देते हैं बच्चों, अभी मज़ा आ जाएगा क्वेश्चन में थोड़ा सा। तो ये ग्रेटेस्ट इंटीजर हो गया यहाँ पे, तो greatest integer minus x by sine x हो गया। Sine x by x one से छोटा होता है, x by sine x one से थोड़ा सा बड़ा होता है, स्लाइटली ग्रेटर देन वन। तो ये ग्रेटेस्ट इंटीजर वन से थोड़ा सा ज़्यादा, तो वन से ज़्यादा का ग्रेटेस्ट इंटीजर यदि हम लेंगे, वन से ज़्यादा मान लीजिए वन पॉइंट वन और उसका माइनस लगा minus one point one, minus one point one का इंटीजर हो जाएगा माइनस टू। यदि आर एच एल की बात करें तो x approaching zero plus, zero plus पे क्या हो जाएगा बच्चों, mod x by sine x का ग्रेटेस्ट इंटीजर, तो जीरो प्लस पे हो जाएगा ये प्लस का हो जाएगा बस आपका एक्स बाई साइन एक्स। अब एक्स बाई साइन एक्स के लिए वन से थोड़ी सी बड़ी, तो वन से थोड़ी सी बड़ी का यदि इंटीजर लेंगे तो वन ही होगा। यहाँ पर L H L not equals to R H L है, डेफिनेटली हम डायरेक्टली कह सकते हैं function will be discontinuous at x equals to zero. Zero पे फंक्शन क्या हो जाएगा बच्चों, डिसकंटिन्यूअस हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा है थर्टीन्थ क्वेश्चन। तो थर्टीन्थ क्वेश्चन क्या है कि if f x is equals to, ठीक है, f x is equals to two x plus three x is less than zero के लिए zero, x equals to zero, x square plus three x greater than zero. यदि हमें कॉन्टिन्यूटी डिस्कस करनी है, discuss continuity at x equals to zero, तो सबसे पहले हम यहाँ पर एल एच एल निकालेंगे बच्चों। तो एल एच एल की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, एल एच एल की वैल्यू यदि देखी जाए तो limit x approaching zero minus, zero minus पे फंक्शन है टू एक्स प्लस थ्री, तो टू एक्स प्लस थ्री पे वैल्यू थ्री हो जाएगा। और यदि आर एच एल की बात करें, R H L x approaching zero plus, zero plus पे x square plus three, x square plus three पे भी थ्री वैल्यू आ जाएगी। यदि एफ जीरो की बात की जाए, एफ जीरो जीरो है, hence L H L R H L तो बराबर है, लिमिट तो एग्जिस्ट कर रहा है, लेकिन एफ जीरो बराबर नहीं है, हेंस, uh, डिसकंटिन्यूअस। तीनों बराबर होने चाहिए तभी कंटिन्यूअस होता है। तो तीनों बराबर ना होने के कारण ये डिसकंटिन्यूअस हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग, ठीक है बच्चों। अगला क्वेश्चन है हमारा f x is equals to greatest integer tan inverse x, ये जी आई एफ है और इसकी कॉन्टिन्यूटी डिस्कस करनी है। कई तरीके हैं, लेकिन इसको हम ग्राफ से बनाने की कोशिश करेंगे। तो देखिए, यदि हम टेन इनवर्स एक्स का ग्राफ यदि ड्रॉ करें बच्चों, सिर्फ टेन इनवर्स एक्स का, तो टेन इनवर्स एक्स का ग्राफ ये होता है हमारा। टेन इनवर्स एक्स का ग्राफ बनाया तो टेन इनवर्स एक्स का ये ग्राफ है। लेकिन जब हम इसके इंटीजर का ग्राफ बनाएंगे तो इंटीजर वाले ग्राफ में क्या करना होता है हमें कि इसके इंटीग्रल कोऑर्डिनेट का फिक्स करना होता है। ये जीरो, ये वन और ये पाई बाई टू हमारा, ये यहाँ पे, अ, समथिंग माइनस वन होगा बच्चों, और ये माइनस पाई बाई टू है यहाँ। तो यदि इंटीग्रल कोऑर्डिनेट का फिक्स करें और इसका ग्रेटेस्ट इंटीग्रल है तो ये जीरो से यहाँ तक का इंटीजर जीरो हो जाएगा बच्चों, और आगे का इंटीजर वन हो जाएगा, वाई बराबर वन।
फिर इधर इंटीजर माइनस वन हो जाएगा हमारा, ये वैकेंट पॉइंट होगा, ये इंक्लूडेड होगा, और फिर इधर का इंटीजर हमारा माइनस टू पे चला जाएगा, क्योंकि माइनस वन से छोटे का इंटीजर माइनस टू हो जाता है, तो इसका इंटीजर इधर माइनस टू पे, वाई बराबर माइनस टू पे चला जाएगा बच्चों, ये माइनस टू। यदि फाइनल ग्रेटेस्ट इंटीजर का यदि हम ग्राफ देखने की कोशिश करें तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ग्राफ हमारा कुछ इस तरह से आ जाएगा। और आपको ध्यान से दिखा रहा हूँ, ये जीरो से वन के बीच ये होगा हमारा, फिर आगे वन पे रहेगा, फिर इधर हमारा बच्चों ये माइनस वन पे आएगा, ठीक है, और फिर आगे का जो वैल्यू है वो माइनस टू पे चला जाएगा, ये इधर वाई बराबर माइनस टू पे। ये टेन वन है, ये माइनस टेन वन है, तो तीन पॉइंट पे डिसकंटिन्यूस हो गया, कहाँ का, माइनस टेन वन पे, जीरो पे और टेन वन पे, ठीक है। तो कह सकते हैं फंक्शन इज डिसकंटिन्यूअस। ये सब क्वेश्चन गेस क्वेश्चन हैं, ठीक है, डायरेक्टली आने के चांसेस हैं, तो आप लोग थोड़ा सा भी ध्यान को भटकाएंगे नहीं, हमेशा पूरा वीडियो देखिए तो अपने आप आपको समझ में आता जाएगा कि हाँ भाई ये क्वेश्चन आया, कौन क्वेश्चन आया। फिफ्टींथ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते बच्चों हम लोग। फिफ्टींथ क्वेश्चन क्या है कि भाई if f x is equals to cos x by pi by 2 minus x, x not equals to pi by 2, 1, x equals to pi by 2, ठीक है। Discuss continuity at x equals to pi by 2। तो कंटिन्यूटी डिस्कस करने के लिए L H L R H L निकालते हैं। L H L limit x approaching pi by two minus pi by two से कम, पाई बाई टू से कम के लिए cos x by pi by two minus x. तो हम एल हॉस्पिटल लगा सकते हैं, यहाँ पर एल हॉस्पिटल लगाएं यदि पाई बाई टू से कम के लिए, तो देखिए क्या हो जाएगा, कॉस एक्स का हो जाएगा माइनस साइन एक्स और ये हो जाएगा माइनस वन। तो फाइनली क्या होगा बच्चों, minus sine pi by two by minus one, minus one minus one cancel हो गया, ये वन हो गया एल एच एल के वैल्यू। आर एच एल भी निकालेंगे तो वन ही आ जाएगा इसका, चेक कर सकते हो। एफ पाई बाई टू भी वन है, hence continuous, hence continuous, continuous हो गया ये, डिसकंटिन्यूअस नहीं आया बच्चों, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हमारा।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन्थ, ये चैप्टर थोड़ा सा छोटा है, जनरली बाकी चैप्टर्स काफ़ी बड़े होते हैं, ये चैप्टर इतना बड़ा नहीं है, छोटा सा चैप्टर है, तो बहुत ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी इधर, <coughs> आसानी आसानी से आप लोग कर लेंगे, ठीक है। If f x is equals to greatest integer x square minus one divide by x square minus one for x square not equals to one and zero for x square equals to one, ठीक है बच्चों। और हमें करना है कि discuss continuity at x equals to one, ठीक है, एक्स इक्वल्स टू वन पे कंटिन्यूटी डिस्कस करना है। क्या करना चाहिए हमें, कैसे करना चाहिए? सबसे पहले हम फंक्शन को तोड़ देते हैं। यदि फंक्शन को तोड़ेंगे यहाँ पर तो वन से छोटा के लिए दे लेते हैं। जब एक्स स्क्वायर वन के बराबर नहीं है तो एक्स स्क्वायर वन से छोटा हो सकता है और जीरो से बड़ा हो सकता है जी। तो जीरो से बड़ा और वन से छोटा यदि है तो जीरो से वन के बीच इंटीजर की वैल्यू जीरो हो जाएगी, zero minus one by x square minus one. लेकिन जब एक्स स्क्वायर की वैल्यू वन से टू के बीच है, यदि वन से टू के बीच है तो one minus one by x square minus one, और एक्स स्क्वायर जब वन है तो ये जीरो है। तो यदि एफ वन माइनस की वैल्यू यदि हम निकालें यहाँ पर, तो एफ वन माइनस की वैल्यू हो जाएगी minus one by one minus one, it will be minus infinity. और एफ वन प्लस की वैल्यू वन से ज़्यादा पे वैल्यू निकालने की कोशिश करें बच्चों तो ये जीरो ही है। वन से ज़्यादा पे वैल्यू निकालने की कोशिश करें तो ये जीरो है और एफ वन हमारा जीरो है, डिसकंटिन्यूअस डायरेक्टली। वैसे भी एक इनफाइनाइट आ गया तो कंटिन्यूस होने का सवाल ही नहीं है, ठीक है, क्योंकि फाइनाइटली इक्वल होता है तभी कंटिन्यूस होता है, इनफाइनाइट के साथ इक्वल हो तो कंटिन्यूस नहीं होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारा, discuss the continuity of f x is equals to limit n tends to infinity sine pi x by two की पावर टू एन, ठीक है, पाई एक्स बाई टू की पावर टू एन पे डिस्कस करना है हमें। सबसे पहले हमें क्या करना है, थोड़ा सा इसको इलेबरेट कर लेना है फंक्शन को। Limit n tends to infinity है, X की टू एन की वैल्यू जो होगी वो दो तरह की हो सकती है, या तो जीरो या तो वन। यदि मॉड एक्स की वैल्यू वन से छोटी है तो जीरो, और जब मॉड एक्स की वैल्यू वन है तो ये वन। इस हिसाब से हम देखें तो यहाँ जो एफ एक्स होगा जो कि limit n tends to infinity है और sine pi x by two की पावर टू एन की भी जो वैल्यू होगी वो दो तरह की हो सकती है, या तो जीरो या तो वन। जीरो मतलब mod sine pi x by two जब लेस देन वन होगा तो, और mod sine pi x by two जब वन के बराबर होगा तो, यानी f will be discontinuous, f will be discontinuous at mod sine at x where mod sine pi x by 2 is equals to 1, x is equals to 2n plus 1 pi by 2, 2n plus 1 पे ही होगा, पाई बाई 2 क्या पाई 2 कट ही जाएगा n belonging integer के लिए, x equals to 2n plus 1, इसी पे वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी, फंक्शन डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा। ठीक है बच्चों, क्योंकि हमें ध्यान देना है इस पे जैसे ही रखेंगे तो टोटल फंक्शन की वैल्यू चेंज होने लग जाएगी। ठीक है, इसके साथ साथ अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, sixteenth eighteenth question, discuss the continuity of f x equals to root x x square x plus one at zero. तो हम कह सकते हैं सॉल्यूशन में क्या कह सकते हैं, clearly for x approaching zero minus function is not defined because domain is domain is 0 to infinity, hence f will be discontinuous. ठीक है, फंक्शन डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा, डायरेक्टली कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, एक दो रैशनल इरेशनल वाले क्वेश्चन देख लेते हैं कि भी if f x is equals to x minus one, x belonging rational and x for x not belonging rational, discuss the continuity. Continuity discuss करना है। तो सबसे पहले हमें क्या देखना है यहाँ पर देखो, if possible, if possible Possible. Then let f is continuous at x equals to a belonging rational. तो f a minus f a plus और एफ ए तीनों बराबर होना चाहिए यदि कंटिन्यूअस है तो। तो ए माइनस ए को रैशनल माना तो ए माइनस इरेशनल हो जाएगा, तो ये ए माइनस वन हो गया, ठीक है। तो ए माइनस वन, अच्छा ये हो जाएगा ए, और एफ ए की वैल्यू भी हो जाएगी A minus one, which can't be true ever, hence f is always discontinuous. हमेशा क्या होगा बच्चों, फंक्शन डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। If f x is equals to lambda x minus one और when x belonging rational and mu x square plus mu x minus 2 x not belonging rational, find lambda and mu if f is continuous at x equals to 1 and x equals to minus 1. तो यदि कंटिन्यूअस है 1 और माइनस वन पे क्या करेंगे, as f is continuous at x equals to 1, 1 पे कंटिन्यूअस है तो 1 से कम पे, 1 से ज़्यादा पे और 1 पे वैल्यू सेम आएगी। तो 1 से कम पे वैल्यू कितनी आ जाएगी, लैम्डा। 1 से कम पे, 1 रैशनल है बच्चों, 1 रैशनल तो 1 से कम जो होगा वो इरेशनल होगा, इन दोनों की वैल्यू सेम होगी, इरेशनल वाले से हो जाएगी mu into one plus mu minus two, और एफ वन की वैल्यू हो जाएगी लैम्डा माइनस वन, यानी टू म्यू माइनस टू बराबर लैम्डा माइनस वन, यानी टू म्यू माइनस वन बराबर लैम्डा। एक इक्वेशन ये होगी। दूसरा, for x is equals to minus one, f minus one से कम, एफ माइनस वन से ज़्यादा और एफ माइनस वन भी बराबर होगा, एज कंटिन्यूअस, हाँ कंटिन्यूअस दिया हुआ है। तो माइनस वन से कम और ज़्यादा की वैल्यू सेम होगी फिर से, और यहाँ वैल्यू आ जाएगी कितनी, mu minus mu minus two बराबर lambda into minus one minus one, तो हो गया माइनस टू प्लस वन बराबर माइनस लैम्डा, ऐसे लैम्डा बराबर वन, लैम्डा वन हो गया, इसमें पुट कर दीजिए।
म्यू की वैल्यू हो जाएगी lambda plus one by two, one plus one by two, ये भी वन हो गया, लैम्डा भी वन म्यू भी वन। इस तरह से लैम्डा म्यू की वैल्यू आ गई बच्चों। कंटिन्यूटी से हम लोग इतने क्वेश्चंस रखते हैं क्योंकि कंटिन्यूटी इतना ही।